जय हिंद सभी को, मैं हूं Naveen padiyar और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel jigyasa official में। gk, GS और current affairs ये तीनों ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो सारे गवर्नमेंट एग्जाम्स में अच्छे मेरिट लाने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे तरीके बताऊंगा जिन्हें फॉलो करके आप आराम से gk, GS और current affairs में 100% स्कोर कर लोगे। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक ऐसी बोनस टिप बताऊंगा जिसे अगर आप दो से तीन बार भी यूज़ कर लोगे तो gk, GS तो आपके लिए हलवा बन जाएंगे। तो ज़्यादा टाइम न लेते हुए चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो gk, GS याद करने का सबसे पहला और जेन्युइन तरीका है रीडिंग हैबिट। अब रीडिंग का नाम सुन के भाग मत जाना, पहले मेरी पूरी बात सुन लो। देखो, अगर तुम किसी एग्जाम्स की preparation kr rhe ho जिसमें मिनिमम एक या आधा साल लग रहा है तो सबसे पहले तुम्हें अपने अंदर रीडिंग हैबिट लानी होगी। अब रीडिंग हैबिट लाने का मतलब दिन भर किताब पढ़ने से नहीं है। रीडिंग करनी है पर न्यूज़पेपर की, वो भी डेली एक घंटा। न्यूज़पेपर gk और current affairs का एक मोस्ट वैल्यूएबल सोर्स है। अगर तुम डेली एक आवर भी न्यूज़पेपर ढंग से पढ़ लेते हो और अपने अंदर एक रीडिंग हैबिट बना लेते हो तो तुम्हें एक्स्ट्रा current affairs पढ़ने की तो ज़रूरत भी नहीं होगी। मेरे हिसाब से द हिंदू और इकोनॉमिक टाइम्स gk और current affairs के लिए बेस्ट है। अब आते हैं अपने अगले पॉइंट पे, जो कि है take online quizzes of educational website. देखो, आज के टाइम पे ना अगर तुम कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते या तुम सेल्फ स्टडी करना चाहते हो तो gk GS प्रिपेयर करने का सबसे बेस्ट ऑप्शन है इंटरनेट। जब भी तुम gk और GS रिलेटेड कोई चैप्टर पढ़ते हो तो उसके बाद तुम किसी भी वेबसाइट पर जाओ और उसका मॉक टेस्ट दो। आजकल बहुत सारी वेबसाइट में मॉक टेस्ट एकदम फ्री में अवेलेबल है। मॉक टेस्ट देने से तुमने जो पढ़ा है ना उसे याद रखने में हेल्प होगी। अगर तुम रोज़ किसी भी साइट पर जाना नहीं चाहते तो कोई सा भी प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड कर लेना और डेली मिनिमम दो से तीन मॉक टेस्ट तो जरूर देना। अब आते हैं हमारे तीसरे पॉइंट पे, जो कि है prepare notes of general knowledge. अब ये तो बहुत ऑर्डिनरी बात हो गई क्योंकि ये तो सब करते हैं, भला इसमें नई बात क्या है? तो नया ये है कि तुम्हें किसी भी ऑनलाइन क्लास या कोचिंग के नोट्स नहीं यूज़ करने हैं। भाई देखो, सबका दिमाग अलग-अलग तरीके से काम करता है, तो सबसे बेटर ऑप्शन है कि तुम खुद सेल्फ स्टडी करो और अपनी लैंग्वेज और स्टाइल में खुद के नोट्स बनाओ। इससे होगा क्या कि तुम्हारे बनाए हुए नोट्स तुम कभी भी नहीं भूलोगे और किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए नोट्स प्रिपरेशन सबसे ज़रूरी भी है। अब मैं तुम्हें एक बोनस टिप बताता हूँ जिसे फॉलो करके तो gk और GS तुम्हारे लिए हलवा बन जाएगा। हाँ, बस शर्त यह है कि तुम्हें वो दो से तीन बार फॉलो जरूर करनी है, वरना रिजल्ट कैसे पता चलेगा। तो वो बोनस टिप है revise gk using twenty four into seven thirty formula. अब इसमें तुम्हें क्या करना है कि जब भी तुम कुछ नया पढ़ोगे तो उसके चौबीस घंटे बाद तुम्हें एक बार उसे रिवाइज करना है और ठीक सात दिन बाद तुम्हें वही चैप्टर दोबारा रिवाइज करना है और फिर तीस दिन बाद सेम मेथड अप्लाई करना है। इससे दो फायदे होंगे, एक तो तुम्हारी रिवाइज करने की हैबिट बन जाएगी और दूसरी तुम कभी भी gk GS नहीं भूलोगे। अब बाकी तो तुम्हारे ऊपर है कि तुम गवर्नमेंट एग्जाम के लिए कितना सीरियस हो। तो अगर तुम्हें मेरी बताई हुई एक भी बात अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।